बेंगलुरु में विपक्षी एकता की दूसरी बैठक होने वाली है। इससे ठीक पहले पश्चिम बंगाल में संपन्न हुए पंचायत चुनावों के बाद कांग्रेस और तृणमूल कांग्रेस आमने सामने है। संघर्ष का मैदान मालदा और मुर्शिदाबाद जिला है, जहां दोनों ही क्षेत्र में कांग्रेस का प्रभाव है। लेकिन पंचायत चुनाव में Mamata Banerjee की टीएमसी पैठ बनाने में सफल रही। इन दोनों ही इलाकों में हिंसा के बाद कई लोगों की मौत भी हुई है। पंचायत नतीजों के बाद मीडिया से बात करते हुए Mamata Banerjee ने कहा कि मुझे सीपीएम कांग्रेस पर दया आती है, मैं कुछ नहीं कहूंगी क्योंकि राष्ट्रीय स्तर पर गठबंधन की बात चल रही है, लेकिन क्या आपको लगता है कि आप इस तरह व्यवहार करेंगे और मैं आपका मनोरंजन करूंगी? वहीं वरिष्ठ कांग्रेसी नेता अधीर रंजन चौधरी का नाम लिए बिना बनर्जी ने मुर्शिदाबाद में हुई हिंसा के लिए उन्हें जिम्मेदार ठहराया। टीएमसी के सूत्रों का कहना है कि पार्टी राष्ट्रीय स्तर पर विपक्षी एकता को लेकर गंभीर है, लेकिन आलाकमान ग्रैंड ओल्ड पार्टी के शीर्ष नेताओं के साथ अगली बैठक में कांग्रेस के साथ दुश्मनी का मुद्दा उठा सकती है। पार्टी के अंदरूनी सूत्रों का कहना है कि टीएमसी BJP को हटाने के बड़े मकसद के लिए कांग्रेस और सीपीएम के साथ चलने को तैयार है, लेकिन उसे लगता है कि जिस तरह से बंगाल कांग्रेस टीएमसी पर हमला करती है वह पूरी तरह से अनावश्यक है। बैठक में यही संदेश कांग्रेस को दिया जाएगा। तृणमूल कांग्रेस का मानना है क्योंकि कांग्रेस बंगाल में ताकतवर नहीं है, इसलिए राज्य स्तर पर पार्टी के साथ कोई डील नहीं हो सकती है। दूसरी ओर BJP ने कांग्रेस पर हमला करना शुरू कर दिया है। भगवा पार्टी ने पूछा है कि जब Mamata Banerjee की पार्टी ने कांग्रेस कार्यकर्ताओं की हत्या कर दी है तो गांधी परिवार टीएमसी से कैसे हाथ मिलाएगा। विपक्षी एकता के विचार का मजाक उड़ाते हुए BJP नेता शुभेंदु अधिकारी ने कहा, Mamata Banerjee बंगाल में कांग्रेस और सीपीएम पर हमला कर रही हैं, लेकिन पटना में सीताराम येचुरी के साथ चाय पी रही हैं। भले ही Rahul Gandhi Mamata Banerjee को स्वीकार ना करें, फिर भी वह आगे बढ़ती हैं और उनसे बात करती हैं। जहां तक कांग्रेस का सवाल है तो अधीर रंजन चौधरी मुख्यमंत्री के सबसे बड़े आलोचक बने हुए हैं। उनके लिए बंगाल में टीएमसी के साथ दुश्मनी कम करना असंभव लगता है, क्योंकि उन्होंने Mamata Banerjee को BJP की बी टीम करार दिया है। ऐसे में बेंगलुरु में होने वाली बैठक में टीएमसी कांग्रेस किस तरह मिलती है, यह देखना दिलचस्प होगा।